आज की रेसिपी बहुत कमाल की होने वाली है। सिर्फ और सिर्फ तीन अंडों के साथ हम लोग यहाँ पर बारह Pastries बनाकर रेडी करेंगे, ठीक है। ये रेसिपी उन लोगों के लिए बहुत ज़बरदस्त है जो लोग घर से होम बेकर्स बनना चाहती हैं, बेकरी का काम स्टार्ट करना चाहती हैं, घर से सेल आउट करना चाहती हैं बनाकर, या फिर घर पे मदर्स अपने बच्चों के लिए बनाना चाहती हैं। निहायत सिंपल तरीके से हम लोग पहले इसका वेलवेटी स्पंज रेडी करेंगे, नो रॉकेट साइंस, ठीक हो गया। उसके बाद हम यहाँ पर इसके लिए जो जिस चीज़ से हम इसे सोक करेंगे कि इसका टेस्ट जो है वो डबल हो जाएगा, ठीक है। वो भी मैं इंशाल्लाह आप लोगों के साथ इस रेसिपी में शेयर करूंगी कि मैं यहाँ पर क्या यूज़ करती हूँ। मैं हूँ Chef Ak और अपने YouTube channel recipes by Chef Ak पे आप सबको welcome करती हूँ। रेसिपी को देख लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले जो है वो हम यहाँ पर अपना वेलवेटी स्पंज रेडी करेंगे बहुत ही सिंपल तरीके से, लेकिन कुछ टिप्स का ख्याल रखते हुए। यहाँ पर मैंने एक बाउल में तीन अंडे लिए, उसकी जर्दी को मैंने अलग कर दिया और सफ़ेदी जो है उसको मैं बीट करूंगी तकरीबन एक मिनट के लिए, ठीक है। मीडियम स्पीड पे आपने सबसे पहले एक मिनट के लिए बीट करना है। एक मिनट बीट करने के बाद हम इसके अंदर ऐड करना स्टार्ट कर देंगे शुगर। यहाँ पर मैंने दानेदार चीनी ली है और वो ली है हाफ कप, ठीक हो गया। यहाँ पर आप लोगों ने दानेदार चीनी ही इस्तेमाल करनी है आप लोग, क्योंकि वेलवेटी स्पंज के लिए बहुत ज़रूरी है कि हम लोग इसका जिस तरीके से टेक्सचर दे रहे हैं ना, जब हम थोड़ी थोड़ी शुगर ऐड करके इसको बीट करेंगे तो हमारे इसमें से स्टिफ पीक्स अच्छे से बन जाए। इसके अंदर हम ऐड करेंगे वन टीस्पून वनीला एसेंस और हाफ कप हम यहाँ पर ऑयल ऐड कर रहे हैं, ठीक है। क्वांटिटी को आप लोगों ने बहुत अच्छे से मेजर करके फिर उसके बाद ही ऐड करना है। आप लोग मेजरिंग कप्स यूज़ कर लिया करें। बेकिंग में मेजरमेंट्स का बहुत सारा ख्याल रखा करें। यहाँ पर जो जर्दी हमने अलहदा करके रखी थी उसको मैं सेपरेट ही बाउल में मैंने बीट कर लिया और थोड़ा थोड़ा करके ऐड करती जाऊंगी और इसको जो है मैं बीट करती जाऊंगी। जर्दी ऐड करने के बाद आप लोगों ने ज़्यादा बीट नहीं करना होता, सिर्फ और सिर्फ दस दस सेकंड के लिए आप लोगों ने थोड़ी थोड़ी जर्दी ऐड करते जाना है और उसको बीट करना है, इससे ज़्यादा आप लोगों ने इसको नहीं करना होता। बस हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसमें ऐड कर देंगे लेमन एसेंस। यहाँ पर मैं लेमन एसेंस यूज़ कर रही हूँ, ये टोटली ऑप्शनल है, बस इससे जो है वो थोड़ा सा अरोमा बेकरी वाला आ जाता है। अगर आप लोग नहीं भी यूज़ करना चाहते, आपके पास नहीं है तो आप स्किप भी कर सकते हैं। बटर एसेंस है वो ऐड कर लें, लेमन एसेंस है वो ऐड कर लें। और साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे रेड वेलवेटी फूड कलर। यहाँ पर आप लोग जो है वो, वो जो दूसरा जेल कलर जो होते हैं ना वो भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक हो गया। अच्छा, फूड कलर ऐड करने के बाद आप लोगों ने इसको बहुत ओवर मिक्स नहीं करना, स्पैचुला के साथ लाइट लाइट सा हाथ, लाइट हाथ से बिल्कुल आप लोगों ने मिक्स करना ताकि इसका फॉर्म ना बैठ जाए। यहाँ पर मैंने डेढ़ कप मैदा लिया, ठीक है, one and a half cup, one cup भी मेजरमेंट्स वाला और हाफ कप भी मेजरिंग वाला ही मैंने यहाँ पर मैदे का लिया। और इसमें मैंने ऐड किया वन टीस्पून बेकिंग पाउडर। इस पॉइंट पे आप लोगों ने एक चीज़ का बहुत सारा ख्याल रखना होता है, जब आप लोग बेकिंग कर रहे होते हैं, केक्स बना रहे होते हैं स्पेशली, तो आप लोग क्या किया करें कि सारी चीज़ें जो है वो पहले से प्रिपेयर करके अपने पास रख लिया करें, ठीक है। मैदे को छान के रख लिया करें ताकि जब आप लोग इसका फॉर्म बना लेते हैं अंडों के साथ और आप लोग मैदा ऐड करने लगते हैं तो आप लोग ये फटाफट वाला काम करें, क्योंकि अगर आप लोग ये बनाने के बाद, फोम बनाने के बाद मैदे को छानने लग जाते हैं और फिर उसके बाद इसमें मिक्स करते हैं तो क्या होता है कि जो आपका स्पंज है ना वो जालीदार नहीं बनता एग्जैक्ट जैसा आप लोगों को चाहिए होता है। तो इन छोटे छोटे टिप्स का आप लोग बहुत सारा ख्याल रखिया करें। मैदे को जो है वो हम बॉटम टू टॉप मिक्स करेंगे, ओवर मिक्सिंग हम लोगों ने नहीं करनी।
नाइन बाई नाइन इंच का मैंने यहाँ पर मोल्ड लिया, जिसको मैंने पहले से ही ग्रीस करके रख लिया, ठीक है। मोल्ड भी आप पहले से रेडी रखा करें ताकि जैसे आप लोग बैटर रेडी कर लें फ़ौरन से मोल्ड में डाल दें, ठीक है। दो तीन दफ़ा टैप करेंगे। यहाँ पर मैंने इसको पतीले में बेक किया है। मैंने पतीले को हाई फ्लेम पर एक घंटे के लिए पहले प्री हीट किया, ठीक है। ऊपर कोई वजनदार चीज़ दे दें आप लोग, बहुत अच्छे से आपका जो पतीला है वो अवन को कंपेयर करता है, अगर आप लोग इसको अच्छे से हैंडल करना सीख लें तो, ठीक है। एक घंटे के लिए प्री हीट करेंगे और उसके बाद इसको बेकिंग के लिए रख देंगे। जब हम इसको Cake को बेकिंग के लिए रखेंगे उस टाइम पे फ्लेम जो है वो बिल्कुल इतना स्लो कर देंगे कि हमारा जो फ्लेम है वो पतीले के बॉटम को टच ना करे, ठीक हो गया। हमने 35 मिनट्स के लिए इसको बेक करना है। 35 मिनट्स के अंदर ये परफेक्ट बेक हो जाएगा। उसके बाद अगर आप लोगों को स्पंज बहुत ज़बरदस्त चाहिए, आप लोगों को क्रम्स कोटिंग ना करनी पड़े, आप लोग क्या किया करें, स्पंज मैं जब भी रेडी करती हूँ, मैं सिंपल केक्स भी बना रही होती हूँ, उनके भी जब स्पंज रेडी करती हूँ तो मैं या एक दिन पहले रेडी करके रख देती हूँ या फिर मैं ऑन the spot ready करने के बाद मैं क्रीम्स वगैरह बाद में विप करती हूँ। मैं उस टाइम पे क्या करती हूँ कि स्पंज को जो है वो फ्रिज में रख देती हूँ ठंडा होने के लिए, मुझे इस तरह से क्रम्स कोटिंग नहीं करनी पड़ती, ठीक हो गया। यहाँ पर क्रीम से आइसिंग कर रही हूँ, क्रीम को जो है वो मैंने पाइपिंग बैग में डाल के, ठीक है, उसके बाद मैंने यहाँ पर इसकी लेयरिंग की है। और हमने इसकी जो थिकनेस है ना वो बिल्कुल स्पंज की थिकनेस के इक्वल ही रखनी है ताकि Pastries जो है वो पड़ी हुई बहुत खूबसूरत लगे, ठीक हो गया। यहाँ पर मैं चॉकलेट चिप्स ऐड कर रही हूँ। अच्छा, मैं यहाँ पर स्पंज की सोकिंग किस चीज़ से करती हूँ, देखिए आप लोग सिंपल शुगर सिरप भी बना सकते हैं। आप लोग फोर टेबल स्पून शुगर लें, ठीक है, हाफ कप पानी में मिक्स करें और वो शुगर सिरप आप लोगों का रेडी हो जाएगा। लेकिन मैं अपने सिंपल से Cake भी उनके स्पंजेस जो हैं वो किस चीज़ से सोक करती हूँ, अपनी प्यारी सी वाईटी फैमिली के साथ शेयर करती हूँ। उससे पहले आप लोग क्या करें कि फटाफट से अगर अभी तक आप लोगों ने मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कर लीजिए, बेल आइकन को लाजमी प्रेस कर लीजिएगा ताकि मेरी आने वाली हर ज़बरदस्त रेसिपी आपके फ़ोन पर ऑटोमेटिकली घंटी बजा दे, ठीक हो गया। बेल के आइकन को प्रेस करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, अपनी फैमिली के साथ शेयर करना है। मैं यहाँ पर अपने जो Cake के स्पंजेस होते हैं उनको मैं पाइनएप्पल सिरप से सोक करती हूँ, जो कि सिंपल से Cake के स्पंज में भी डबल टेस्ट देता है। और कस्टमर जो है वो आपसे लाजमी पूछता है कि आप लोग स्पंज किस तरह से बनाते हैं या फिर स्पंज में क्या यूज़ करते हैं सोकिंग के लिए। तो अगर आप लोग बेकरी का काम स्टार्ट करना चाह रहे हैं तो इंशाल्लाह आप लोगों के लिए ये रेसिपी बहुत अच्छी होने वाली है। आप लोग इस तरह से Pastries बनाकर सेल आउट करें। व्हिपिंग क्रीम को मैं किस तरह से विप करती हूँ, कोई रॉकेट साइंस नहीं है, मैं कुछ भी इसमें ऐड नहीं करती एक्स्ट्रा, कोई पाउडर कुछ भी नहीं ऐड करती, सिंपल तरीके से मैं व्हिपिंग क्रीम को विप करती हूँ। पहले मेरी भी मेल्ट होती थी, मेरी भी क्रीम ठीक से ठहरती नहीं थी Cake के ऊपर, ठीक है। तो मैंने कौन कौन से टिप्स का ख्याल रखा, किन किन चीज़ों से मैंने अवॉइड किया, इंशाल्लाह आप लोगों के साथ व्हिपिंग क्रीम की भी डिटेल रेसिपी शेयर करूँगी। अगर आप लोग होम बेकर्स बनना चाहते हैं, बेकरी का काम जो है वो घर से स्टार्ट करना चाहते हैं, तो आप लोग अपना फेसबुक का पेज बनाएं, इंस्टा का पेज बनाएं, ठीक है। वहाँ पर अपने मेन्यूज अपलोड करें, अपने व्हाट्सएप स्टेटस पे अपने कॉन्टैक्ट्स के साथ शेयर करें। स्टार्टिंग में देखिए अगर आपके दो कस्टमर्स भी बनते हैं अगर आप लोग टेस्ट अच्छा देंगे, क्वालिटी अच्छी देंगे, फुल हाइजीन्स के साथ चीज़ बना के कस्टमर को देंगे, तो क्या होता है कि इस तरीके से ही आपके कस्टमर्स बढ़ते हैं। वो आगे रिकमेंड करते हैं आपकी चीज़ को कि यहाँ से लें, इस होम बेकर की चीज़ में टेस्ट भी बहुत अच्छा है, ठीक है। और इनके जो है वो रेट्स भी रीजनेबल हैं। स्टार्टिंग में जो है वो अपने रेट्स को रीजनेबल रखें, ठीक है। अकॉर्डिंग टू महंगाई आप लोग बाद में जो है वो रेट्स को थोड़ा सा अप एंड डाउन कर सकते हैं। अच्छा जी, यहाँ पर आप लोगों को Pastries तो फुल रेडी नजर आ रही है, लेकिन ये क्लिप जो है वो मिस हो गया था जब मैं वन एम के नोजल से इसके ऊपर मैं फ्लावर्स बनाई थी। वन एम के नोजल से मैंने फ्लावर्स बनाए, छः Pastries मैंने कटिंग की थी, लेकिन वो मुझे बहुत ज़्यादा बड़ी लग रही थी, तो मैंने दोनों कॉर्नर्स पे पहले फ्लावर्स बनाए और उनको जो है वो सेंटर से कट करके ट्वेल्व Pastries कर ली। ठीक हो गया, ऊपर चॉकलेट चिप्स रख दिए। मैंने व्हिपिंग क्रीम में बिल्कुल टू टू थ्री टॉप्स जो है वो रेड वेलवेट कलर के ही ऐड किए थे, तो ये कलर बहुत खूबसूरत सा स्पंज जैसा कलर बन गया था। ठीक है, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।